नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में मैं प्रशान्त आप सभी का स्वागत करता हूँ इंडिन प्रीमिर लीग के 30 सीजन का दूसरा क्वालिफायर मैच आब उधावी के मैदान पर दिली कैपिटल सो सांडराइज हैदराबाद के बीच खिला गया इस मकाबले में दिली कप्तान स्रेय सेयर ने टॉस जी था और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया इस मकाबले में स्रेय सेयर ने माकस टोनिस और शिखरधवन की जोड़ी से ओपनिंग कराने का फैसला किया जो बेहद सही साबित हुआ माकस्टोनिस और शिकरदवन की जोडी ने शुरुवाती आठ ओवरों में ही 85 से जादा रणों की साज़ेदारी कर टीम को एक तगड़ी शुरुवात दिला दी खास कर माकस्टोनिस तो अलग ही लिवल में बले बाजी कर रहे थे और ताबड तोड़ अंदाज में हैदरबाद के गेंद बाजों की बखिया उधेड रहे थे हैदरबाद को विकेट की तलाश थी और ये तलाश एक बार फिर राशिद खान ने पूरी की पारी का नववाव बर लेकर आया राशिद खान ने अपने दूसरी गेंद पर माकस्टोनिस को क्लीन बोल्ड कर दिया जिहां एक शानदार गेंद थी जिसको पढ़ने में माकस्टोनिस पूरी तरीकी से चुप गए गेंद पढ़ने के बाद हलकी सी घूमी और माकस्टोनिस का अपस्टम्ट लेकर चली गई माकस्टोनिस 27 गेंदों पर 38 रण बना कर आउट हुए इस दरान उनने पांच चौके और एक चुछक का लगाया हला कि विकेट लेने के बाद राशित खान कुछ ज्यादा ही जोश में आ गए और उन्होंने माकस्टोनिस को कुछ भला बुरा कह दिया जी हाँ बीच मैदान ही राशित खान और माकस्टोनिस के बीच तू तू मैमै भी देखने को मिली हला कि अमपायर ने इसको लेकर कुछ खास प्रतिक्रिया नहीं दी लेकिन थर्ड़ अमपायर ने इस पर जरूर नजरें कड़ाई होंगी और मैच के बाद दोनों को इसको लेकर कुछ ना कुछ भुकतान तो जरूर करना पड़ सकता है आपको दादें शिकर धावन और माकस्टोयनिस की जोड़ी ने पहले विगट के लिए 8.2 ओवर में 86 रन जोड़े माकस्टोयनिस 27 गेंदों पर 38 रन बना कर आउट हुए आपको दादें इस मुकाबले को जीदने वाली टीम 10 नवंबर को मुंबई इंडियन्स के साथ IPL 2020 के फाइनल में भिड़ेगी फिलाल के इस वीडियो में इतना है तमाम स्पोर्ट्स अब्डेट के लिए बन रहे है वन इंडिया के साथ